Irrigation engineering में जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं तथा ग्राफ हैं जिससे रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, आज हम उन्हीं के बारे में डिस्कस करेंगे। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल kiviptech Civil Engineering में। वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा क्योंकि जो भी मैं बताऊंगा, जिस इंस्ट्रूमेंट तथा ग्राफ के बारे में बताऊंगा, उसी से रिलेटेड प्रीवियस ईयर में जितने भी एमसीक्यूज पूछे गए हैं उन्हें भी मैं कराऊंगा। तो वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा जिससे आपको पूरा टॉपिक समझ में आए। और अगर आपने हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल कूल सिविल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि कुछ वीडियो मैं वहां पर भी डालता रहता हूँ। वीडियो स्टार्ट हो और आप इसकी भावनाओं में खो जाए उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो इसे लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा जिससे हमें सपोर्ट मिल पाए और मैं ऐसी वीडियोज़ आपके लिए लाता रहूँ। फर्स्ट इंस्ट्रूमेंट है आपका Atmometer, इवेपोरेशन पैन और इवेपरीमीटर। ये तीनों एक ही डिवाइस हैं। A scientific instrument used for measuring the rate of water evaporation from a wet surface to the atmosphere. अर्थात आपके किसी गीली सतह यानी वेट सरफेस से कितना वाष्पीकरण हो रहा है आपके एटमॉस्फेयर में, इस चीज को मेजर करता है आपका Atmometer, इवेपोरेशन पैन या इवेपरीमीटर, आप जो भी कह लीजिए। यहाँ पर आप कुछ इमेज देख सकते हैं, यही है आपका Atmometer. तो साफ सीधी बात यह है कि Atmometer का यूज होता है आपके इवेपोरेशन यानी कि वाष्पीकरण को मेजर करने के लिए। सेकेंड हम बात करेंगे Phytometer या इसे ही हम बोलते हैं potometer. A device for measuring transpiration यानी वाष्पोत्सर्जन from the surface of a plant और लीफ। किसी पौधे अथवा उस पौधे की पत्ती से जो वाष्पोत्सर्जन होता है यानी कि जो वाष्प है वो निकलता है उनके थ्रू, उसे मेजर करने के लिए जिस इंस्ट्रूमेंट का यूज किया जाता है उसे ही बोलते हैं Phytometer या potometer. यहाँ एक टर्म आया ट्रांसपिरेशन यानी वाष्पोत्सर्जन। इसका क्या मतलब है, इमेज में आप देख सकते हैं जब आपके पेड़ की पत्तियों से या पौधों से आपका जब पानी यानी वाष्प के रूप में निकलता है तो इसे ही बोलते हैं हम ट्रांसपिरेशन या वाष्पोत्सर्जन। इससे पहले वाले डेफिनेशन में आपने पढ़ा था इवेपोरेशन। इवेपोरेशन क्या होता है, किसी भी सरफेस से जब आपका पानी उड़ता है, वाष्प बनकर उड़ता है तो उसे बोलते हैं हम इवेपोरेशन। लेकिन वही प्रक्रिया जब किसी पेड़ पौधे या प्लांट में होता है तो उसे बोलते हैं हम ट्रांसपिरेशन। और इसी ट्रांसपिरेशन को मेजर करने के लिए जिस डिवाइस का यूज करते हैं उसे बोलते हैं Phytometer या potometer. इमेज में आप देख सकते हैं यह है Phytometer या potometer. अब आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन जिसका जवाब आपको कमेंट करना है। आपको ये बताना है कि जो बीच वाला इमेज है यानी ये इमेज, इसमें कौन सा पौधा है। शायद ही कोई ऐसा हो जिसे इसका नाम ना पता हो, तो इसे ध्यान से देखिए और मुझे कमेंट करके बताइए ये कौन सा पौधा है। नेक्स्ट डिवाइस है हमारा lysimeter. A measuring device which can be used to measure the amount of actual evapotranspiration which is released by plants. आपके प्लांट के द्वारा जो एक्चुअल evapotranspiration होता है उसे मेजर करने के लिए हम जिस इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं उसे बोलते हैं हम lysimeter. अब यहाँ पर बात आती है कि हमने इवेपोरेशन पढ़ा, ट्रांसपिरेशन पढ़ा, लेकिन ये evapotranspiration क्या होता है, तो समझिए।
इवेपोरेशन और ट्रांसपिरेशन को जब एक साथ हम बोलते हैं तो उसे बोलते हैं हम इवेपोट्रांसपिरेशन, यानी evaporation plus transpiration is equal to evapotranspiration. यहाँ पर इवेपोरेशन क्या होता है कि जब आपके किसी सरफेस से वाटर जो है वो वाष्पित होता है, उड़ता है, तो उसे बोलते हैं हम इवेपोरेशन। ट्रांसपिरेशन क्या होता है कि जब आपके पेड़ पौधों से या उसकी पत्तियों से आपका जो वाटर है, जो आपका वाष्प है, वो उड़ता है तो उसे बोलते हैं हम ट्रांसपिरेशन। लेकिन अगर ये दोनों प्रक्रियाओं को हम एक साथ लें तो उसे बोलते हैं हम इवेपोट्रांसपिरेशन, यानी ऐसा प्रोसेस जिसमें ट्रांसपिरेशन भी हो रहा है और आपका इवेपोरेशन भी हो रहा है, तो उसे बोल देंगे हम इवेपोट्रांसपिरेशन। आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा कि डिफरेंस क्या है इवेपोरेशन, ट्रांसपिरेशन और इवेपोट्रांसपिरेशन में। और इसी इवेपोट्रांसपिरेशन को मेजर करता है lysimeter. इमेज में आप देख सकते हैं ये सभी है lysimeter. तो आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ने से पहले चलिए जितना भी हमने पढ़ा उसे एक बार रिवाइज कर ले। Atmometer का यूज करते हैं हम इवेपोरेशन के लिए, Phytometer या फोटोमीटर का यूज करते हैं हम ट्रांसपिरेशन के लिए, और lysimeter का यूज करते हैं हम इवेपोट्रांसपिरेशन के लिए। नेक्स्ट डिवाइस है tensiometer, a device for measuring soil moisture tension SMT। एक ऐसा डिवाइस जो कि सॉइल मॉइस्चर टेंशन को मेजर करता हो उसे बोलते हैं हम Tensiometer. अब यहाँ पर बात आती है कि सॉइल मॉइस्चर टेंशन यानी एसएमटी ये क्या होता है, तो चलिए इसे भी जानते हैं। Soil moisture tension, soil moisture tension is the measurement of how strongly water is held in the soil, pressure that plant exert to extract water from the soil. इसे ध्यान से समझिएगा। आपका जो सॉइल होता है उसके बीच में कैपिलरी वाटर रहता है, पानी रहता है, जो कि स्ट्रांगली बाउंड रहता है, ठीक है, अच्छे से वहां पर स्ट्रांगली क्या जकड़ा हुआ रहता है। अब आपका जो प्लांट है उसे पानी चाहिए। अब पानी को सॉइल से अपने अंदर खींचने के लिए वो एक प्रेशर लगाएगा, ठीक है, और इस प्रेशर को ही बोला जाता है सॉइल मॉइस्चर टेंशन। यानी साफ बात यह है कि सॉइल के अंदर जो नमी है उसे प्लांट अपने अंदर खींचने के लिए जो प्रेशर लगाता है उसे ही हम बोलते हैं सॉइल मॉइस्चर टेंशन या शॉर्ट में एसएमटी। और इसी एसएमटी यानी सॉइल मॉइस्चर टेंशन को जो मेजर करता है उसे बोलते हैं हम Tensiometer. इमेज में आप देख सकते हैं ये है Tensiometer. नेक्स्ट डिवाइस है आपका rain gauge, a device for collecting and measuring the amount of rain which falls. Rain यानी बारिश की मात्रा को जो मेजर करता है उस डिवाइस को बोलते हैं हम रेन गेज। ये बहुत से टाइप के होते हैं। The types of rain gauge, non recording type rain gauge, जैसे कि आपका साइमंस आर जी आर जी मतलब रेन गेज है। सेकंड है रिकॉर्डिंग टाइप रेन गेज, जैसे इसमें आता है wetting bucket type rain gauge, B है आपका tipping bucket type rain gauge, और सी आपका फ्लोटिंग और natural siphon type rain gauge. ये सभी हैं आपके टाइप ऑफ रेन गेज जो कि डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन के हिसाब से इसका यूज किया जाता है। अगर आप चाहते हैं मैं इसके ऊपर भी एक अच्छी सी वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि रेन गेज से रिलेटेड इससे अंदर से काफी डीपली क्वेश्चन बनता है। इमेज में आप देख सकते हैं ये सभी हैं रेन गेज। अलग-अलग कंडीशन के हिसाब से हम अलग-अलग रेन गेज यूज करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि रेन गेज के ऊपर मैं एक डिफरेंट वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा। आप जितने भी स्टूडेंट हमारे kiviptech यूट्यूब चैनल के वीडियोस देखते हैं उनमें से लगभग 75% स्टूडेंट ऐसे हैं जो वीडियो तो देखते हैं लेकिन उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो उनसे मेरा रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहे और हमें भी मोटिवेशन मिलता रहेगा, जिससे हम आपके लिए ऐसी वीडियोस लाते रहेंगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट है current meter. The instrument is used for the accurate determination of the current velocity in the water waves, channels, rivers and the sea. आपके समुद्र, नदी, तालाब, चैनल, वाटर वेव्स, इनमें वाटर वेव की वेलोसिटी क्या है इसे मेजर करता है। करंट वेलोसिटी कितनी है इसे मेजर करता है आपका current meter. नाम से कंफ्यूज मत होना कि इसमें है करंट तो इसका मतलब लाइट को ये मेजर करता होगा, नहीं, current meter होता है वेलोसिटी को मेजर करता है, वाटर वेलोसिटी। इमेज में आप देख सकते हैं ये सब है current meter. इसमें आप इस इमेज में देख सकते हैं कि भाई साहब क्या कर रहे हैं, एक तालाब है उसमें वाटर वेव्स का कितना वेलोसिटी है इसे मेजर कर रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक प्रश्न जिसका जवाब आपको कमेंट करना है। क्वेश्चन है, which of the following is a non recording rain gauge. इनमें से कौन सा नॉन रिकॉर्डिंग रेन गेज है? मैंने अभी बताया था, तो जो भी इसका करेक्ट आंसर हो, option number A B C D में से जो भी हो, आप मुझे कमेंट करके बताइए। एंड प्लीज कमेंट जरूर कीजिएगा अगर आपको इसका आंसर पता है तो। नहीं पता है तो कोई बात नहीं, आप वीडियो को दोबारा देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे hydrograph. Hydrograph क्या होता है? A hydrograph is a graph showing stage discharge volume of runoff और other properties of water flow with respect to time. Hydrograph आपका रन ऑफ या डिस्चार्ज वॉल्यूम तथा टाइम के बीच में एक ग्राफ होता है, जैसा कि आपको इमेज में दिख रहा है। ये एक ग्राफ है और इस ग्राफ को बोलेंगे हम hydrograph. सिंपल लैंग्वेज में बात करें तो hydrograph क्या होता है, डिस्चार्ज वर्सेस टाइम या रन ऑफ वर्सेस टाइम के बीच में एक ग्राफ होता है। नेक्स्ट है depth area duration DAD curve. Depth area duration DAD curve analysis of a storm is done to determine the maximum amount of rainfall within various durations over area of various sizes. किसी एरिया में अलग-अलग टाइम पर क्या रेनफॉल हो रहा है इसका एनालिसिस करता है depth area duration curve. Image में आप देख सकते हैं ये है DAD curve जो कि किसके बीच में है, रेनफॉल और एरिया। यानी कि साफ बात अगर हम सीधी शब्दों में बात करें तो depth area duration DAD curve क्या होता है, रेनफॉल वर्सेस एरिया के बीच में कर्व होता है, एक ग्राफ होता है। नेक्स्ट है mass curve. The mass curve of the rainfall is a plot of the accumulated precipitation against time. Mass curve एक ग्राफ है, एक कर्व है जो एक्यूमुलेटेड प्रेसिपिटेशन और टाइम के बीच में है। एक्यूमुलेटेड प्रेसिपिटेशन का मतलब होता है संचित वर्षा, जो एकत्रित हुई रेन वाटर है और टाइम के बीच में जो ग्राफ बनता है उसे बोलते हैं Mass Curve. इमेज में आप देख सकते हैं ये है Mass Curve. सिंपली अगर हम बात करें तो एक्यूमुलेटेड प्रेसिपिटेशन और टाइम के बीच में जो ग्राफ होता है उसे बोलते हैं Mass Curve. नेक्स्ट है hyetograph.
A hyetograph is a graphical representation of the distribution of rainfall intensity over time. Hyetograph एक ऐसा ग्राफ या एक ऐसा कर्व है जो आपका है रेनफॉल इंटेंसिटी और टाइम के बीच में। इमेज में आप देख सकते हैं ये है hydrograph, यानी कि रेनफॉल इंटेंसिटी और टाइम के बीच में जो ग्राफ होता है उसे हम बोलते हैं hydrograph. इसके बाद है isohyetal line, a line joining points of equal rainfall on a map in a given period. किसी समयांतराल में आपके जिस जिस पॉइंट पर इक्वल रेनफॉल हो रहा हो उन सभी पॉइंट को मिलाने वाली लाइन को ही बोलते हैं हम isohyetal line. इमेज में आप देख सकते हैं ये जो मैप है इसमें कुछ लाइंस है, ये लाइन ही कहलाएगा आपका isohyetal line. अगला क्वेश्चन आपके लिए है जिसका जवाब आपको कमेंट करना है। What is unit hydrograph? Unit hydrograph क्या होता है? मैंने hydrograph के बारे में बता दिया, अब आपको कमेंट करना है और ये बताना है कि यूनिट hydrograph क्या होता है। और हाँ, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि मैं आपको पहले एक्सप्लेन करूंगा जितने भी आपके ग्राफ है और इंस्ट्रूमेंट है, उसके बाद हम प्रीवियस ईयर में पूछे गए कुछ इसी से रिलेटेड कुछ एमसीक्यूज को सॉल्व करेंगे। लेकिन दोस्तों आपका वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, ठीक है, फिर बाद में क्या होता है अपलोडिंग में प्रॉब्लम आती है, तो ये वीडियो मैं यहीं पर ख़त्म करता हूं। लेकिन मैं आज एक और वीडियो लेके आऊँगा जो इससे रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, वो मैं कराऊंगा, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हैं। ये वीडियो आपको आज ही मिलेगी। और जो क्वेश्चन मैंने वीडियो के बीच में पूछा था और लास्ट में पूछा था यूनिट hydrograph क्या होता है, इन सबको मैं एक्सप्लेन कर दूंगा नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखना, जिससे कि आपका जो नेक्स्ट वीडियो मेरा आ रहा है एमसीक्यू का, उसमें मुझे बताने की जरूरत ना पड़े, आपको पहले से पता चल जाए कि इसका आंसर क्या है। और हाँ, अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लेना, क्योंकि इसके लिए कोई मुहूर्त नहीं देखना पड़ता है, आप कभी भी कर सकते हो। Thank you so much.